हेलो माई यूटूब फ्रेंड्स वन्स अगें वेल्कम बैक टू माई यूटूब चैनल तो मेरे बर्डे वाले ब्लॉग को आगे कंटिन्यू करते हैं और डिले होने के लिए सौरी बट चलो देखते हैं उस दिन हम एक मुद अच्छी लोकेशन पे गए थे यह जी चत्ताने सानि हाँ से निकास ने पत्तर है यह जारें पन्फाइ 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 तो तहाँ पहुच गोंच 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 एक बहुत अच्छी लोकिसन प्यागे और वहां से चलो वहां से व्यू देखते वहां से व्यू बहुत अच्छा दिखेगा अच्छी अच्छी लोकिसन है कितना ग्रीन दिख रहा है यहां पर कितने सारे टूरिस्ट भी आए वहां पर काड़िया वहां जाने के लिए फ्लेंट टेक उफ हो गिया उदर से दिखेगे वहां जारा है कि अधर धार टो प्रैंट्स हम आ गहे हैं सब रिजिडेंस एरिया नहीं और च दूर दुर दिख रहे हुआ मम्मी ओ उदर दिख रहे है दूप हाँ तोरे घर लेजिडेंस वो ने न एक दो इन चार है हूँ एक दो तीन चार नोम्ती से पता चला है तो पहुंच गए है हम जोद्पुर के फेमस उमेद भवन पैलस में जो कि महाराजा उमेद सिंग नहीं बनवाय था नाइंटीन फोर्टी थीरी में बनकी यह तयार हुआ था दुनिया के सबसे बड़े प्राइवेट प्रॉपर्टी में से एक है और इसको ताज होटल जो कि मुंबई में है उसका ही एक पार्ट भी बोलते हैं और इसमें भी साड़े तीन सो कम रहे हैं लगबग और इस पैलस के तीन पार्ट है वैसे एक पार्ट को तो लगजरी पन है और यहां पर पुरानी पुरानी चीज़े जैसे कि तल्वारे वगयरा उनकी फोर्टो बढ़तानी सब रखे वेए और यहां देखें यहांपे एक सेक्सन है विंटेज कार का यहां पर पुराने जमाने की लगजरी कार का सोकेस में रखी गई हैं ये लिए कार कौनसे कार लोगी साली पकार क्या है क्या है नहीं की लिखावाटा का साथ लेंगी नाइटीन फुटी कोड़ी की बिनीवी इस से मोउच लिखावाटा से लिखावाटा दू़े तो अब चलते हैं वापस कैसा लगा आपको यहां से यू पहले कमेंट में जरूर बताएं कैसी लगी आज की वीडियो तो मिलते हैं अगले व्लॉग में फिर से कुछ नया इस पेसल लेकर आऊंगे आपके लिए और जल्द ही मिलेंगे तब तक के लिए बाइबाइब यह वी बगे टेये पांफार पांफार